हेलो फ्रेंज, जेशिक रश्णा, कैसे आप सब, वेलकम टू पृतिस कीचन, आज मैं आपके साथ हेल्दी एसा मसाला डोसा बाइट्स की रेसिपी शेर करने जाने वाली, वो भी इंस्टंट, इसके लिए हम लोगोंने देखो, चावल लिया हुआ है, उकड़ा चावल था, के साथा चावल है, और साथी साथ उड़त दाल, वाइट वाला जो दाड़ा था न वो, और एक दाना, एक चम्मत जितना मैंने मेथी दाना लिया हुआ है, हमें यहाँ पर सभी चीजों को भीगोना नहीं है, सिफ वाश करने है, तीनों चीजों मैं मिक्स करके लेगी, क्रिस्पीनेस अच्छा आएगा, क्योंकि हम लोग फर्मंट नहीं करने वाले, नहीं आथा आने देने वाले, नहीं भीगोने वाले, इंस्टेंट वाले यह अपम है, यह जो है मसाला डोसा बाइट से, देखो, अभी इसको हम लोग वाश करके लिए, जिससे इसके उपर का डस्ट निकल जाए, अभी मिक्चर जार में लेके, मैंने एक बार ऐसे चला लिया, और फिर क्या करने है, अपने को एक वाटी जितना दही डालने है, जो चावल कम अपलिया था ना, वही माप से एक वाटी जितना दही पहले डालने है, और मिक्स करने है, सभी चीजों को, और फिल पीछ के लेना है थोड़ा सा एक बार फिल से चला के होगा न मिक्चर उसके बाद अपने को आधा वाटी जितना दई फिर से दालने हैं टोटल अपने को देड़ वाटी डालना है बर एक साथ नई डालना है दई देखो मस्त अपना बैटर पीस के हो जाएगा अगर नई पीस ने हो रहा है तो आप थोड़ा सा पानी का इस्तेमाल भी कर सकते हो और यहाँ पर मैं थोड़ा सा फ़ी बैटर ले रही हूँ अब भी जितना बनाना है न उतना बाकी बैटर में अलग रख रही हूँ तोड़ा सा नमक डाल ज़े उसमें हम लोग और इन सबी चीजों के अच्छे से मिक्स करके लेने हैं यह इतना मस्ते हेल्दी नाश्टा होता है नोर इससे बनने के लिए हाडली 15 मिनिट का टाइम लगता है आप चाहिए तो मॉर्निंग ब्रेक्वास्ट वगरे में इसको ले सकते हो इवन बच्चों के टिफिन बॉक्स के लिए तो बैस्ट ऑप्शन है इवनिंग स्नैक्स रात के डीनर में भी आप ले सकते हो देखो सबी चीजों को मिक्स करके अपने को कम से कम 10 मिनिट का रेस्ट देना है वो रेस्ट हो रहा है तब तक अंदर का स्टफिंग रेडी कर लेते इसके लिए थोड़ा सा तेल गरम रख दिया था मैंने और जीरा दाल दियू मैं साथी साथ थोड़ी से हम लोग अभी अध्रक और मिर्ची उसके टुकड़े दालेंगे देखो मिर्ची के टुकड़े दाल दियू और थोड़ा सा अध्रक के टुकड़े दालेंगे बारिक किये हुए आप चैये तो अध्रक मिर्ची का पेस्ट का भी के लेंगे अपने को ज्यादा नहीं पका नै का देको थोड़ा से हल्का सा ट्रांस्परेंट कलर आ दे तरना तब तक अपने को भूनने उसके बाद थोड़े से पके हुए आलू चुरते उसको मैंने थोड़े छूट्टी चूटे टुकडे करके थोड़ा सा मैश करके लिए पूरी तरह से मैश करने और थोड़ा थोड़ा सा हल्दी और नमक डाल दिये और इससे चीजों का अच्छे से मिक्स करके लेने देखो अपने को पूरा का पूरा वर्जो हे ना अलू उसको मैस्ट नि עता हो धाल चुकड़े ऊसा टेस्ट आएगा देगा अप फोड़ा धरा धण्या दाल देंगे हमारा इस्टॉफिंग निकल लेंगे और उसको धण्डा होने देंगे उतोफिंगे लिखने में जितना मस्त है खाने में ये उससे भी बहुत मस्त लगता है और बच्चों के टिफिन बॉक्स में अगर आप ऐसे दोगे ना तो टिफिन पूरा का पूरा खाली होके ही आएगा देखो इसके छोटे-छोटे से हम लोग को गोले करने ज्यादा बड़े नहीं करने ज्यादा बड़े करेंगे तो क्या होगा आपम स्टैंड में आएगा नहीं इसलिए छोटे-छोटे करने अभी क्या करना है वह बैटर चेक कर लेते बैटर भी मस्त हमारा हो चुका है सेट अभी इसको मिक्स करके लेंगे और बैटर को अपने को ज्यादा बारिक नहीं अपन स्टैंड मैंने गरम रख दिया था यहाँ पर थोड़ा थोड़ा तेल डाल देंगे हम लोग उसमें और तेल गरम होने का राद देखने आपने को राद ऐसे तेल जैसे गरम हो जाएगा ना उसके बाद अपने को इसमें वह बैटर जो हमने रेडि किया ना वह थोड़ा ही डालना है पूरा नहीं डालना है पूरा भर देंगे तो बीच में वो स्टफिंग बरकना है अपने को वो नहीं होगा इसलिए अपने को आधा आधा भरना है देखो चमच की मदद से आधा आधा ऐसे बरते जाएंगे न उसके बाद बीच में हमने जो स्टफिंग को रख दिया है अभी उसको कवर कर लेंगे बैटर एकदम कम डालेंगे उपर कवर करने के लिए और यहां पर मैंने अभी दोसा बाइट मसाला दोसा बाइट को पकने देना है देखो अभी सबी चीजों को कवर कर लिया है थोड़ा सा तेल डाल दे रही है उपर से और फिर ढखके कम से कम 5-7 मिनिट अपने को पकाना है पकानी अपने को चेक करके लेना है उपर से देखो के न सबी पड जो है उपर का पूरा ड्राय हो चुका है और फिर चममच की मदद से इसको पलटके लेना यह जो पलटने होगा उसी को पलट यह नई पलटने होगा उसको रहने दीजिए वह कच्छे रहेंगे इसी लिए और फिर मीडियम फ्लेम पे अपने को दूसरी और से पकने देने और दूसरी और से डख के नहीं पकाने ओपनली पकाने जिससे हमारा क्रिस्पी ये नाश्टा रेडी होगा ये उपर से क्रिस्पी अंदर से सब्सक्राइब कर दिजीए